आईए आज कुछ प्रेजेंटेशन्स के बारे में बात करें आपका फिल्ड कोई भी हो, फैनांस हो, मार्केटिंग हो, सेल्स हो, इंशॉरंस हो आपको कई बार टीम के सामने प्रेजेंटेशन्स करने पड़ते हैं आपका सब्जेक्ट मैटर तो इंपोर्टेंट होता ही है, लेकिन उससे जादा इंपोर्टेंट होती है उसकी पैकेजिंग, मतलब उसका प्रेजेंटेशन्स हमारी सबसे पहली और सबसे इंपोर्टेंट टिप है, पॉस्चर का सही होना अपना पॉस्चर सीधा रखे, आप आपका पॉस्चर जितना सीधा रखोगे उतने आप टॉल और कांफिडेंट लगोगे बहुत जरूरी होता है एक जन्यून स्माइल का छलतना बार बार, यह स्माइल यह दर्शाता है, ओडियंस के साथ एक एक फ्रेंग्शिप का इंविटेशन होता है, मतलब मैं जब आपसे प्रेजेंटेशन करता हूँ, आप इंटराक्शन मेरे साथ कर सकते हो, जब आप स्म आइसे होता है कि नर्वसनेस के कारण हम सिर्फ सामने बैठे एक दो ओडियंस के साथ ही आई कॉन्टाक्ट करते है और बाकी ओडियंस को भूल जाते है जब आप प्रेजेंटेशन के लिए जाओ, तब आपकी रूम देख लो, आपकी रूम की साइज क्या है, आपकी रूम का ले आउट क्या है, और अकॉर्डिंगली अपना आई कॉन्टाक्ट बारी बारी हर ओडियंस में फैलाईए जब आप प्रेजेंटेशन कर रहे हो, तब आपकी बाडि लैंग्विज जो है, बहुत फैलाईए नहीं, आपके जेस्चर्स जो है, सीमित रखे, लिमिटेड रखे, और जैसे आप चलते हो, वो भी सीमित रखे, और लिमिटेड रखे, लेकिन आपका पॉस्चर सीधा आपको अगर उनके सामने एक इंटिलेक्शिल की तरह पेश आना है, तो आप अपनी बाडि लैंग्विज को थोड़ा सा लिमिटेड रखे, बहुत आप अनिमेटेड ना हो जाए, प्रेजेंटेशन के दरान, अपनी आसपास की स्पेस को यूज करे, और बहुत अच्छे स करे, जब आप वाक करते हो, तो ये दर्शाते हो, कि आप ओडियन्स के साथ कमफिटिबल हो, खुद के साथ कमफिटिबल हो, और सब्जेक्ट के साथ भी कमफिटिबल हो, तो अपनी आसपास की स्पेस को आप यूज कर सकते हैं, बस एक ही जगह पे रबॉट के जैसे होके, प्रेजन्टेशन प्लीज ना कीजिए, क्योंकि ओडियन्स भी बोर हो जाती है, अगर आप थोड़ा सा मुव्मेंट लाएंगे, थोड़ा सा घूमेंगे, थोड़ा ओडियन्स में भी जड़ा घूम के आएंगे, तो ये एक confident personality प्रोजेक्ट करता है, एक ही action, भले ही वो कितनी अच्छी ही क्यों ना हो, उसे बार बार ना धोरा है, audience बोर हो जाती है, vary your gestures, आप कई तरह के gestures use कर सकते हो, जब आप gestures use करते हो, animate करते हो, तो आपका presentation interesting हो जाता है, सिर्फ बोलने से जादा actions का जब आप use करते हो, तब audience pictures में सोचती है, आपके description से और हातों से audience के स सामने एक picture आ जाता है, जिसके वज़े से आपके presentation में वो दिलचास्पी लेते हैं, दोस्तों, आजकल के competitive world में बहुत जरूरी होता है अच्छे presentation skills का होना, याद रखिए, आपके job skills से भी जादा, आपके presentation skills जादा जरूरी होते हैं,